दोस्तों स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से ExamDih के एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि pronoun क्या है, ठीक है। अब डेफिनेशन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, तो दरअसल ये pronoun का ही डेफिनेशन है, ठीक है। तो अब हम लोग इसमें समझेंगे कि pronoun क्या है और इसमें बहुत सारी ऐसी बातें भी हम लोग करेंगे जो कि मूल रूप से हम लोग को अपने सेमेस्टर के हिसाब से जो है तैयारी करनी होगी, ठीक है। पहला चीज़ क्या है ना, मेन चीज़ है गाइडेंस। आप लोग अगर जुड़े हैं स्टार्टिंग से ExamDih से तो आपको पता होगा कि मैंने आपको कोशिश किया कि एक खास गाइडेंस दिया जाए जिस गाइडेंस से आपको पता चले, क्योंकि जब भी यूजी की तैयारी करते हैं, खासकर इस इलाके के या फिर झारखंड के जो स्टूडेंट हैं, ये इनको कुछ खास कोई गाइडेंस देता नहीं है कि इनको करना कैसे, क्या चीज़ें, इनको बहुत सारे चीज़ों को प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो इसी के लिए ExamDih एक आपके लिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको एक गाइडेंस देता है, ठीक है। आप घर बैठे ये चीज़ समझ सकते हैं आराम से कि आपको किस तरह की तैयारी करनी चाहिए, आपका एग्ज़ाम से रिलेटेड हो, आपका जॉब से रिलेटेड हो, एवरीथिंग, ठीक है। तो सवाल ये है कि हम लोग किस तरीके से सेमेस्टर टू को जो है तैयारी करें। सवाल ये नहीं है, देखिए क्या होता है कि कई बार हम लोग तो सेमेस्टर टू ऐसे तो हम भी इसे पढ़ लेंगे, हो जाएगा, लेकिन आप ज़रा सोचिए, जब से आप कोलान में एडमिशन लिए हैं, जितना दिन हुआ है, आपको तो ये चीज़ पता चल गया ना कि इसका एग्ज़ाम का प्रोसेस कैसे होता है, क्या टाइमिंग पे एग्ज़ाम होता है कि नहीं होता है, इसके बाद क्लासेस वगैरह टाइमिंग पे होता है कि नहीं, बहुत सारे इसके प्रॉब्लम्स हैं। इस प्रॉब्लम को आपको समझना, इसके साथ चलना और उसको कम मतलब कम ओवर करके बाहर आना, ये सारा चीज़ बहुत ज़्यादा मुश्किल वाला काम हो जाता है। तो इसलिए इसको समझना चाहिए। और देखिए अब यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना कब एग्ज़ाम लेता है, क्या करता है, लेकिन एज ए स्टूडेंट, स्टूडेंट होने के नाते हम लोग को अपना तैयारी भरपूर रखना चाहिए। अब तैयारी जब भरपूर रहेगी तो वो कभी भी एग्ज़ाम ले, हम लोग एग्ज़ाम आराम से दे देंगे। हाँ, लेकिन एक असर पड़ता है कि आपका रिजल्ट लेट से आता है। अगर आप कोई जॉब की तैयारी वगैरह कर रहे हैं तो शायद वहाँ पर आपको दिक्कत हो सकता है, क्योंकि आपका रिजल्ट जो है, जो कि एक्चुअली में अभी चार साल का हो गया है, तो पाँच साल में मिलेगा तो भी थोड़ा दिक्कत की बात है, ठीक है। लेकिन चलिए, अगर आप जागरूक जागरूक हो जाएंगे तो ज़रूर ये भी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जागरूक हो जाइए और पढ़ना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। जागरूक हो जाइए और पढ़ना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये भी समझ में आ जाएगा, ठीक है, कि किस तरीके से जो है आप किसी भी प्रॉब्लम को फेस कर सकते हैं और उससे बाहर आ सकते हैं। सबसे पहले है डेफिनेशन, ठीक है। A pronoun is a word that takes the place of a noun. Pronouns are used to avoid repetitions. कहता है कि pronoun वो शब्द है, ठीक है, जो कि किसी भी संज्ञा के बदले में आता है। जैसे कि समझ लीजिए कि मैं एक वाक्य आपके सामने बोल रहा हूँ, पहले हिंदी में बोलता हूँ कि राम एक अच्छा लड़का है, राम रोज़ विद्यालय जाता है, राम विद्यालय से आके घर में खाना खाता है। तो मैंने तीन बार जो है इस प्रकार से सेंटेंस में तीन राम नाम को जो है तीन बार जो है यूज किया। तो यहाँ पर क्या हुआ कि राम शब्द का इस्तेमाल तीन बार हुआ। अब राम के शब्द के इस्तेमाल के जगह पर अब देखिए कैसे चेंज हो रहा है। राम एक अच्छा लड़का है, वह रोज़ विद्यालय जाता है। इस प्रकार से वह विद्यालय से आके बाद खाना खा, आने के बाद खाना खाता है। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं, इससे क्या पता चलता है कि एक शब्द का जो इस्तेमाल है, ठीक है, किस प्रकार से यूज हो रहा है, उसके स्थान पे अगर हम लोग कुछ वर्ड डालते हैं ताकि वो रिपीटेशन ना हो, तो उसी को हम लोग बोलते हैं pronoun. It's called a pronoun. तो यही pronoun कहलाता है। जैसे for example Ram is a good boy, ठीक है, he goes to school every day. तो यहाँ पर देख सकते हैं राम के बदले क्या आया, ही, वो ही ही इसका pronoun है, ठीक है, ही इज़ अ pronoun. तो there are eight types of pronouns in English, यानी कि इसके जो प्रकार हैं वो आठ प्रकार हैं, ठीक है। अब सवाल है किसी किसी ग्रामर में बहुत सारे अलग अलग प्रकार होते हैं, ठीक है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कौन सा, आप, आप जो ग्रामर पढ़ रहे हैं उसमें कितने प्रकार इसके दिए गए हैं, ठीक है। और इसके अलावा उसके प्रकार के नाम वगैरह क्या क्या हैं। और यहाँ पर जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इस प्रकार ये नामों से किस प्रकार से वो भिन्न है, क्योंकि बहुत सारे मैंने ग्रामर छाने तो मुझे पता चला सब में कुछ अलग अलग नाम है, कुछ अलग अलग है, तो मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया, ठीक है। फिर भी मैंने उस चीज़ को कोशिश किया कि कुछ ऐसे प्रोनाउंस को डालते हैं जो कि आपको एग्जाम में मदद हो जाए। तो प्लीज़ आप उस चीज़ को बताइएगा, ठीक है, कि आपको किस प्रकार से आपने कौन सी चीज़ें ढूंढी है। तो ये आते हैं पर्सनल pronoun. दरअसल जो पर्सनल pronoun होता है उसमें I, you, he, she, it, we, they, मतलब ऐसे pronoun होते हैं जो मूल रूप से निजी तौर पर होते हैं, जो अपने लिए होते हैं, जैसे कि I, you, he, she, it, ठीक है, ये किसी लोगों के बारे में बताया जा रहा है तो इसे पर्सनल pronoun कहते हैं, व्यक्तिगत सर्वनाम। पॉजिटिव प्रोनाउंस, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है ना, अधिकार का बात होता है, ठीक है, माई, योर, हीज, हर, मेरा, उसका, उसकी, तो ये सारे के सारे अधिकार वाले बात हो गए, तो इसको बोलते हैं हम लोग पॉजिटिव प्रोनाउंस, ठीक है। अगर आपको दिखता है कहीं पर this, that, this, those, तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव है। जब आप किसी चीज़ की ओर इशारा करके बोलते हैं कि this is my book, that is my pen, तो ये दरअसल आप इशारा कर रहे हैं, इस इट्स कॉल्ड डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस, ठीक है। तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस कहलाता है। इंटरोगेटिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, अगर आप सवाल पूछते हैं, ठीक है, who are you, what is your name, which class do you read, तो uh, मतलब ये क्या होता है कि एक आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ये बोलते हैं इंटेरो करते हैं, मतलब इंटरोगेटिव pronoun, ठीक है। इंडेफिनिट प्रोनाउंस, इंडेफिनिट जो pronoun होते हैं उसमें all, another, any, anyone, anything, each, either, everybody, everyone, everything, few, many, यहाँ पर बता रहा है उसकी जो मात्राएं हैं ना वो किस प्रकार से जो है आ रही है, ठीक है। रिलेटिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, रिलेटिव प्रोनाउंस वे होते हैं जैसे कि जो कि किसी चीज़ को जोड़ देते हैं, ठीक है, संबंध मतलब वाक्यों को जोड़ देते हैं। For example the boy is playing, who is my brother, ठीक है, वो लड़का खेल रहा है वो मेरा भाई है, तो यहाँ पर हु क्या कितने दोनों को जोड़ दिया, ठीक है। तो इस प्रकार को बोलते हैं रिलेटिव प्रोनाउंस, जिसमें who, whom, whose, that, which आता है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, जो कि अपने बारे में बताते हैं, जैसे कि my self, your self, him self, ठीक है, तो इसको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस बोलते हैं। और इसके अलावा इम्फेटिक प्रोनाउंस क्या होते हैं, इम्फेटिक प्रोनाउंस भी कुछ इसी प्रकार से होते हैं, my self, your self, him self, her self, it self.
अब हम एग्जाम्पल से इसको देखेंगे तो और बेटर समझ में आएगा। देखिए पर्सनल प्रोनाउंस के बारे में दिया है कि I am going to the store, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, अपने बारे में बताया जा रहा है कि I am going to the store, you are my best friend, he is a doctor, she is a teacher, it's it is raining. तो इस प्रकार से पॉजिटिव प्रोनाउंस का दिया है। My book is on the table, और यहाँ पर your car is park in the driveway. तो यहाँ पर क्या बता रहा है, your car, his house, her dog, its tail, our team, their parents, सारी चीज़ें बताई जा रही है। और ये सारी की सारी चीज़ें क्या हो रही है कि किसी के अधिकार के बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। देयर पेरेंट्स मतलब उनके पेरेंट्स है, तो उनके अधिकार पे मतलब उनका जो अधिकार है वो बताया जा रहा है। इसके बाद डेमोन्स्ट्रेटिव मैंने बताया कि यहाँ पर क्या होता है, डेमोन्स्ट्रेटिव के जैसे दिस इज माई बुक, इशारा करके बताना पड़ता है, दैट इज़ योर कार, ठीक है। तो इस प्रकार से इशारा करके जो आप बताते हैं, मुंह से इशारा करके या फिर हाथों से, तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव कहलाता है। इंट्रोगेटिव मतलब क्वेश्चन मार्क, देखिए सब में क्वेश्चन मार्क है, अगर क्वेश्चन मार्क आ गया तो इंट्रोगेटिव प्रोनाउंस है, ठीक है। इंडिफिनिट प्रोनाउंस में देखिए यहाँ पर all of the, another piece of, any question, ठीक है, कोई, सभी, कैसे, ये सारे के सारे इंडेफिनिट है। इसके अलावा यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउंस है, रिलेटिव प्रोनाउंस जैसे कि the man who is talking is my teacher, the woman whom I say today is my friend. यहाँ पर देखिए कि बीच बीच में लगा हुआ है, दो सेंटेंस को जोड़ रहा है, तो ये क्या हो गया, रिलेटिव। रिलेटिव मतलब क्या होता है, संबंधी जो जुड़े होते हैं, रिलेशन बोलते हैं रिलेटिव। और इसके बाद रिफ्लेक्स pronoun, रिफ्लेक्सिव जो है वो क्या बताता है, I hurt myself when I fell, you should give yourself a break. तो माई, ठीक है, myself, you yourself, he himself, she का हर सेल्फ, मतलब वो उसके लिए, और इसी प्रकार से हम लोग हमारे लिए, ठीक है, वे लोग उनके लिए काम करते हैं, ठीक है। तो इस सारी चीज़ें क्या बता रहे हैं, जो लोग अपने लिए अपना काम करते हैं उसको जो है यहाँ पर जो है बताया गया है कि ये है आपका रिफ्लेक्सिव pronoun, ठीक है। रिफ्लेक्सिव का मतलब यही होता है कि अपने मतलब उसको परावर्तित बोलते हैं, ठीक है, रिपीट होकर आप ही की तरफ आ रहा है। तो इम्फेटिक प्रोनाउंस क्या हो गया, इम्फेटिक प्रोनाउंस जिस पर जोर दिया जाता है कि आई माई सेल्फ डिड इट, मैं खुद ही इसे करूँगा, अपना मेरा काम है, मैंने खुद, मैं खुद करूँगा, तुम अपना काम खुद से करो, ठीक है। तो यह you, you yourself are to blame, ठीक है, तुम्हें खुद को दोष देना चाहिए। और इसके बाद ही हिमसेल्फ सेड सो, इस पर सी हर सेल्फ इन्वाइटेड मी, उसने खुद मुझे बुलाया, तो इस प्रकार हो गया। It itself is not important, ठीक है, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इम्फेटिक में क्या हो रहा है कि वो उसका प्रभाव एक्चुअली उसी पे पड़ रहा है। और अगर तुम लोग इसमें देखेंगे कि I hurt myself when I fell, ठीक है, यू शुड गिव, यहाँ पर कुछ स्टार्टिंग में कुछ आ रहे हैं, फिर हर सेल्फ माई सेल्फ वगैरह आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर अगर देखेंगे तो स्टार्टिंग में आई के बाद माई सेल्फ, यू के बाद योर सेल्फ, ही के बाद हिम सेल्फ, तो यही दोनों में खास अंतर है बस। तो दरअसल पूरे ये में अगर हम लोग देखेंगे pronoun में, ठीक है, तो हम लोग को क्या मिलता है कि यहाँ पर इम्फेटिक प्रोनाउंस हो गए, ठीक है, और यहाँ पर हो गया आपका रिफ्लेक्सिव pronoun, ठीक है। दोनों थोड़े से दिखने में इसके एग्जाम्पल एकदम एक्चुअली सेम लगते हैं, लेकिन है अंतर इनमें। और इसके अलावा हो गया रिलेटिव प्रोनाउंस जो कि संबंध के बारे में बताता है। इसके अलावा हो गया आपका।
इंडिफिनिट pronoun जो कि बताता है कितने हैं, ठीक है, एक प्रकार से मात्राएँ मात्राएँ बताई जा रही है। इसे इंट्रोगेटिव हो गया आपका क्वेश्चन मार्क वाला, और इसके अलावा डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस, और यहाँ पर हो गया एक पॉजिटिव प्रोनाउंस, और इसके अलावा एक हो गया पर्सनल प्रोनाउंस। तो ये प्रोनाउंस क्या हो गए, एक्चुअली मैंने आपको आठ जो है उसके प्रकार बताए हैं और ये आठ प्रकार थे। अब इस चीज़ को आपको बताना कि इसके आपको जो इसके कितने प्रकार मिले हैं, ठीक है। और ये आपका प्रोनाउंस का जो है कंप्लीट हो गया। pronoun जो है ये pronoun का डेफिनेशन है, आप इसको यहाँ से लिख सकते हैं pronoun का डेफिनेशन वगैरह, और उसके बाद उसके जो काइंड्स है, इसके उसके जो प्रकार हैं, अगर उसको आपको समझ में आ गया या आपको अच्छा लगा तो आप उसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि एग्जाम में किस तरीके से इसके क्वेश्चन आंसर आते हैं। Thank you.